दिल्ली को आज नया मनमोहन सिंह मिला है, उसके लिए दिल्ली वासियों को शुभकामनाएं। मनमोहन सिंह इसलिए क्योंकि असली पावर ऑफ मुख्यमंत्री तो केजरीवाल जी के पास ही रहेगा, वो डी फैक्टो सीएम रहेंगे। आतिशी जी को डीजोर सीएम बनाया है। खड़ाऊ सीएम, अगर सौरभ भारद्वाज और सोमनाथ भारती की भाषा बोले तो ये मेरे शब्द नहीं है। तो आज क्योंकि सीएम के रूप में डायरेक्टली फंक्शन नहीं कर पा रहे थे केजरीवाल जी, क्योंकि कोर्ट ने ऐसे बेल के कंडीशन डाले थे, तो अब एक मनमोहन सिंह टाइप या कह सकते हैं कि ओपीएस टाइप व्यवस्था यहां पर लागू कर दी गई है। इसके लिए दिल्ली वासियों को शुभकामनाएं। परंतु हमें भी पता है कि किस प्रकार से चाल और चरित्र नहीं बदला है, केवल चेहरा बदला है। और अगर चाल और चरित्र बदला है तो आतिशी जी से हाथ जोड़कर विनम्र एक रिक्वेस्ट है कि जो शीश महल डेढ़ सौ करोड़ का बना था, जनता जब त्राहिमाम त्राहिमाम कोविड में कर रही थी तब केजरीवाल जी का कासल बना था, उस कासल और उस किले के दरवाजे खोल दिए जाए, सार्वजनिक रूप से सबको बता दिया जाए कि ये लाखों के पर्दे, जो लाखों की कालीन, जो करोड़ों रुपए के फर्श और जो आलीशान वहां पर व्यवस्थाएं की गई है, दिल्ली वासियों की गाड़ी कमाई को लूटते हुए उसके दरवाजे खोलकर पारदर्शिता के नाम पर पहला आदेश यही होना चाहिए कि शीश महल दिखा दिया जाए। दूसरी बात, सवाल यह पैदा होता है कि जो आतिशी जी खुद एजुकेशन घोटाला, पीडब्ल्यूडी घोटाला, शराब घोटाला, जल बोर्ड घोटाला, इन सारी चीजों से ग्रसित थी, वो भ्रष्टाचार के खिलाफ क्या कार्रवाई कर पाएंगे अरविंद केजरीवाल के? और तीसरी और आखिरी बात, अब एक संवैधानिक पद पर ऐसी व्यक्ति बैठी है जिसका अभी तक हमें स्टैंड नहीं पता कि अफजल गुरु के लिए जो एक सॉफ्ट कॉर्नर उनके परिवार ने दिखाया है उस पर उनका स्टैंड क्या है। कैटेगोरिकल स्टैंड लेना चाहिए, क्योंकि आम आदमी पार्टी ने बाटला हाउस एनकाउंटर को भी एक प्रकार से फर्जी कहा था, सर्जिकल स्ट्राइक पे सबूत मांगे, पाकिस्तान के सुर से सुर मिलाए थे। तो आज आम आदमी पार्टी की तरफ से पता चलना चाहिए कि अधिकृत रूप से संवैधानिक पद पर बैठी हुई व्यक्ति या चीफ मिनिस्टर अफजल गुरु को आतंकी मानते हैं या अपने ही परिवार के उन व्यूज से इत्तेफाक रखते हैं जो सार्वजनिक पटल पर है।